Hi guys welcome to my YouTube channel engineer Gupta official official YouTube channel पे आपका स्वागत है। आज हमारे साथ मौजूद हैं जिनका नाम आपने भली भांति सुना होगा, लगभग तीन लाख अस्सी हजार सब्सक्राइबर के साथ बेहतरीन एक्सपीरियंस है। आप कई सालों से वर्क कर रहे हैं यूट्यूब पे। तो मुकेश सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है, जो सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं प्राइवेट और सरकारी दोनों के लिए। तो सर बहुत बहुत स्वागत करेंगे हम आपके अपने चैनल पर।
नमस्कार गुप्ता जी, थैंक यू जो आप मुझे अपने प्लेटफॉर्म पे मुझे मौका दिया बोलने के लिए और आपके प्लेटफॉर्म के थ्रू जो भी बच्चे हैं, जो आज के यूथ हैं, उनको गाइड करने का मौका दिया, तो बहुत बहुत धन्यवाद।
सबसे पहले हम सर आपके बारे में कुछ एक्स्ट्रा जानना चाहेंगे, क्योंकि कुछ नए बच्चे हैं जो आपको अभी तक नहीं जानते हैं। वैसे तो बहुत से बच्चे हैं क्योंकि आपका तीन लाख अस्सी हजार सब्सक्राइबर्स है, हमारे पास ग्यारह हजार है, लेकिन जो नए बच्चे हैं उनके लिए आप थोड़ा इंट्रो दे, दे सकते हैं।
जी बिल्कुल। तो बेसिकली गुप्ता जी, मेरा नाम मुकेश शाह है और मैं एक सिविल इंजीनियर हूँ, बीटेक सिविल इंजीनियर हूँ और मैंने दो तीन कंपनियों में काम किया है। कंस्ट्रक्शन सेक्टर से हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, रियल एस्टेट मार्केट में हो गया, प्लानिंग में रह चुका हूँ। तो पहले मैं था शापूरजी में, शापूरजी में काम किया, वहाँ पे मैं प्लानिंग डिपार्टमेंट में था। तो वहाँ से होते होते तीन चार साल किया वहाँ पे काम। अभी मैं रियल एस्टेट मार्केट में हूँ और आइडियल ग्रुप में अभी काम कर रहा हूँ फिलहाल। और यहाँ पे मैं एग्जीक्यूशन इंजीनियर में हूँ, सीनियर एग्जीक्यूट एग्जीक्यूशन इंजीनियर में हूँ। तो टोटल एक्सपीरियंस देखा है तो मेरा अभी फिलहाल छः साल प्लस का हो चुका है। तो प्लानिंग में अच्छा खासा मेरा नॉलेज है, साथ में एग्जीक्यूशन डिपार्टमेंट में हूँ, बिल्डिंग ये सब तो देखता ही हूँ। तो इसी के साथ मैं बच्चों को गाइड करता हूँ पढ़ाने में, प्रैक्टिकली जो साइट पे हम लोग देखते हैं उसको लेके गाइड करता हूँ बच्चों को, और जो भी जॉब की वैकेंसी निकलती है उसको लेके गाइड करता हूँ, ताकि उन लोग को पता चल सके, एटलीस्ट वो अप्लाई तो करेंगे वहाँ से, ताकि वो उन लोग को जॉब मिल सके। यही फंडा है मेरा।
तो ये किस कंपनी में कितना एक्सपीरियंस रहा है आपका?
तो शाहपुरजी में मेरा रह चुका है चार साल एंड ऑल एन एवरेज, और real estate market Ideal group में भी फिलहाल टू प्लस ईयर से रह चुका हूँ, रह रहा हूँ और कंटिन्यू है अभी वहाँ पे।
तो मंथली लगभग कितनी इनकम आपकी जॉब से आ जाती है?
ये तो आपने पिटारा खोल दिया अपना। <laughs> तो बोलना ऐसा चाहूँगा कि हाँ, जो मैं मंथली अर्निंग कर लेता हूँ अभी, उसमें मैं आईफोन 12 मिनी जो है वो आ जाएगा आराम से आपके पास।
चलिए ठीक है, यानी आप यूट्यूब वाली स्ट्रेटजी बता रहे हैं कि डायरेक्ट सेलिंग नहीं, जो मिल
तो डायरेक्ट बच्चों को भी थोड़ी मेहनत करनी चाहिए, वो भी थोड़ा सर्च वर्च करके देख ले।
तो सर अगर एज ए स्टूडेंट में कोई स्टूडेंट एकदम फ्रेशर स्टूडेंट हूँ और मुझे प्राइवेट जॉब में जाना है तो मुझे क्या करना चाहिए और कौन सी स्किल हमारे पास होनी चाहिए और वो कहाँ से प्राप्त करें?
हाँ बिल्कुल। ये बहुत अच्छा सवाल है गुप्ता जी। सबसे पहले तो अगर आप बीटेक कर रहे हो या डिप्लोमा कर रहे हो तो आपको तो कॉलेज कैंपसिंग का मौका मिलता है। वहाँ पे आपको पूरा कोशिश करना चाहिए कि आप टॉप टेन में रहो, ताकि जो जब भी कोई कंपनी आएगी ना, आपको मौका पहले मिलता है। अगर वहाँ से जॉब हो जाती है तो अच्छी बात है, नहीं होती है तो सेकेंड स्टेप क्या है कि पूल कैंपसिंग होता है। इसके लिए हम लोग को पता रखना होगा। अच्छी अच्छी कंपनी में बड़ी बड़ी कंपनियाँ आती हैं, वो क्या करती हैं कि चारों तरफ़ बहुत जगह बैनर लगा के बताती है कि यहाँ पे इंटरव्यू होने वाला है। बस हम लोग को कान खुला रखना है और पता रखना है कि कहाँ पे होने वाला है। तो जहाँ पे पूल कैंपसिंग हो रहा है वहाँ पे क्या है कि सभी कॉलेज वाले जा सकते हैं, किसी भी कॉलेज के बंदे वहाँ पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। बस उनका नंबर थोड़ा अच्छा होना चाहिए, क्योंकि वो तो मैटर करता है। आगे चल के आपका नंबर मैटर करे ना करे, लेकिन इनिशियली फ़र्स्ट स्टेज पे मैटर करता है। तो पूल कैंपसिंग एक हो गया। उसके बाद आप क्या कर सकते हो कि आप बहुत सारे वेबसाइट है, अभी नौकरी हो गया, बहुत सारे हैं, वहाँ पे आप सीवी अपडेट करके रख सकते हो, शायद कोई मौका आ जाए या हो जाए। फिर जाके बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं ना कि डिफरेंट डिफरेंट कंपनी के वेबसाइट पे जाके अपना सीवी अपलोड करते हैं। ये सही तरीका नहीं है करने का, मेरा जो मानना है। मेरा क्या मानना है, आप एक लिस्ट बनाइए किस कंपनी में आपको जॉब करना है, उस कंपनी के ऑफ़िस में जाके आप अपना सीवी हार्ड कॉपी सबमिट करके आइए। वो सबमिट करके आएँगे, ज्यादा कारगर होता है, क्योंकि जब भी उन लोग के पास वैकेंसी निकलती है तो उन लोग क्या करते हैं, वहाँ से सीवी निकाल के वहीं से किसी को भी कॉल मिला देते हैं। ऐसा मेरी कंपनी में होता है, इसलिए मैं ये बात आपको बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं एक तरीका बताता हूँ कि आपको सोर्स बनाना है, जान पहचान बनाना पड़ेगा। सुनने में थोड़ा अजब लगता है, लेकिन आपको जान पहचान बनाना पड़ेगा। अभी का जो मार्केट हो चुका है ना, वैकेंसी निकलती है दो तीन चार पांच। अब कोई कंपनी वैकें रिक्रूटमेंट करेगी तो इतना सारे बंदे आ जाएँगे, वहाँ से तीन चार बंदों को चुनना मुश्किल हो जाता है। और वो बंदे जो आएँगे वो कैसे रहेंगे ये भी आपको नहीं पता। क्या पता चार दिन काम करके छोड़ के चला जाए, पाँच दिन काम करके छोड़ के चला जाए। लेकिन कंपनी को कैसा बंदा चाहिए जो लॉन्ग टर्म तक उनके पास स्टे करे, उनके लॉन्ग टर्म उनके कंपनी में काम करे। तो वो क्या करती है ना, अपने कंपनी में, अपने ही ऑर्गेनाइजेशन में एक मेल थ्रो करती है और अपने बंदों लोग को बोलती है कि आपके पास अगर कोई बंदा जान पहचान का है ना तो उसको आप रिक्रूट करो। अब ऐसा क्यों? मान लीजिए मैं ही आपको कोई बोलूँगा कि गुप्ता जी अगर कोई बंदा है तो मेरे साइट पे भेज दिया करो। आप किसको भेजोगे? ज़रूर जो बंदा अच्छा होगा उसी को भेजोगे ना, क्योंकि अगर वो चला जाता है या वो कुछ खराब करता है तो नाम खराब किसका होगा? उस बंदे का नहीं, आपका खराब हो जाएगा।
जी।
इसलिए आप एकदम सही बंदे को भेजोगे, अच्छे लड़के को रिक्रूट वहाँ पे रेफर करोगे। तो यही आजकल का कंपनी का स्ट्रेटेजी हो गया है। वो क्या करती है, अपने ऑर्गेनाइजेशन में सबको मेल थ्रो करती है कि आपकी जान पहचान में अगर कोई है ना तो उसको आप लेके आओ। उसका छोटा मोटा एक इंटरव्यू ले लिया जाता है और उसको ही रख लिया जाता है। तो जान पहचान बनाना है बॉस, चारों तरफ़ किसी से दुश्मनी नहीं मोड़नी है, जान पहचान बनाइए, रेफरेंस बनाइए, ये एक तरीका हो गया।
और भी गवर्नमेंट जॉब तो है ही, उसके बारे में बात करेंगे आगे चल के। तो फ़िलहाल ये सब तरीका है प्राइवेट जॉब पाने का।
पूल कैंपसिंग की जानकारी आपके यूट्यूब के थ्रू हो सकती है।
सॉरी, सुनाई नहीं दिया।
पूल कैंपसिंग की जो इंफॉर्मेशन है तो वो आपके चैनल पे भी अपलोडेड होती है?
जी नहीं, फ़िलहाल तो अभी नहीं होती है इसकी, क्योंकि मैं कॉलेज टाइम में था तब मैं ये सब डालता था, क्योंकि मैं उस वक्त टच में रहता था। अब जब से मैं जॉब में आ चुका हूँ तो इससे कनेक्शन थोड़ा टूट चुका है मेरा, तो थोड़ा मुश्किल होता है, नहीं डाल पाता हूँ इसको लेकर।
चलिए ठीक है। इसके अलावा स्किल जो ज़रूरत होती है, ये तो नॉलेज हो गई, एक स्किल की ज़रूरत हो गई, जैसे हमें ऑटोकैड का नॉलेज होना चाहिए, तो कौन कौन से सॉफ्टवेयर की हमें नॉलेज होनी चाहिए जिससे हम परफॉर्मेंस मेरी अच्छी हो इंटरव्यू में और कंपनी में हम जाने के चांसेस हमारे ज़्यादा बढ़ जाएँ।
जी, सबसे बेसिक जो है वो तो वो ऑटो कैड है। अगर ऑटो कैड नहीं आता है तो आप साइट पे क्या बोलेंगे, एग्जिस्ट ही नहीं करते हो, ऐसा मान लो, बहुत दिक्कत आने वाली है आपको। तो ऑटो कैड एकदम बेसिक है जो आपको आना ही चाहिए। उसके साथ साथ अगर आपको ई टैब्स आता है तो आपके लिए बहुत अच्छा है, स्केचअप आता है तो बहुत अच्छा है, रेविट है आता है तो बहुत अच्छा है। लेकिन मेरा जो मानना है, अगर आपको ऑटो कैड आता है बेसिक ना, आप साइट पे काम करवाना चाहते हो तो आराम से आप सस्टेन कर लोगे, कोई मुश्किल नहीं होगा। ऑटो कैड बस आना चाहिए। उसके बाद साइट का नॉलेज होना बहुत ज्यादा जरूरी है। मैं तो बोलूँगा कि जो बंदे अभी परसुइंग में है, चार साल के कोर्स में परसुइंग में है, तो कहीं भी अगर कोई भी ट्रेनिंग जो मिलता है ना, फ्री में जाके करो यार। हर पाँच पाँच महीने के बाद एक महीना का छुट्टी मिलता है हम लोग को सेमेस्टर में, तो उसमें कहीं जाके सर्टिफिकेट मिले ना मिले, जाके सीखो। अगर एक तल्ला, दो तल्ला, तीन तल्ला घर ही बन रहा है ना, तो जाके वहाँ पे सीखो, पूछो, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है, बट आप बहुत कुछ सीखोगे वहाँ पे। तो इसका बेनिफिट कब होगा ना, जब आप जब आप एज अ फ्रेशर को इंटरव्यू में बैठोगे और जब बोलने का तरीका होगा, वो वो टर्म आप यूज करोगे जो साइट पे टर्म यूज होती है, तो सामने बैठा हुआ बंदा समझ पाएगा कि हाँ ये बंदा जानता है, क्योंकि वो लोग बेसिक ही देखेंगे। और जो काम करवाना है तो वो तो आपको अपने ऑर्गेनाइजेशन में ले जाकर ट्रेनिंग देके ही आपको वहाँ पे एकदम चकाचक कर देंगे काम करने के लिए। बेसिक आपको क्लियर करना होगा।
कुछ स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं डिप्लोमा या बीटेक करने के बाद कि गवर्नमेंट जॉब में जाएँ या प्राइवेट जॉब तुरंत ज्वाइन कर लें, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब में टाइम लगता है, हमें प्रिपरेशन करनी पड़ती है। लेकिन प्राइवेट जॉब में अगर हमारा कोई पहचान है या किसी का लक हमारा साथ दिया तो हमारी लग जाती है जॉब। तो क्या स्कोप है फ्यूचर में प्राइवेट जॉब का, सैलरी इंक्रीमेंट वगैरह, या हमें गवर्नमेंट जॉब की तरफ़ मूवमेंट करना चाहिए? ये जो लड़के जो एकदम मिडिल में कंफ्यूज रहते हैं ना कि प्राइवेट गवर्नमेंट, गवर्नमेंट की तैयारी करनी है कि डायरेक्ट प्राइवेट ज्वाइन करें, जिनकी फाइनेंशियल कंडीशन सही नहीं रहती, तो उनके लिए क्या कहना चाहेंगे सर?
देखिए, दोनों का ही अपना अपना इंपॉर्टेंस है। जो एकदम सोच लिए हैं कि मुझे ये करना ही करना है तो मुझे ऐसा लगता है कि उनका हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। नहीं होगा ऐसा बहुत ही कम परसेंटेज होता होगा। तो दोनों का ही अपना अपना इंपॉर्टेंस है। गवर्नमेंट जॉब का किस लिए प्रीफर होता है? जॉब सिक्योरिटी है वहाँ पे। आपका जॉब वो जाएगा नहीं, यही बात है, ठीक है? लेकिन आप चाहते हो कि पैसा कमाना बहुत तो उसके लिए प्राइवेट जॉब है। दोनों में अंतर क्या है ना कि गवर्नमेंट जॉब को लेने के लिए आपको बहुत मेहनत करना पड़ता है, बहुत मेहनत करना पड़ेगा। लेकिन जब आपका जॉब लग जाएगा, तब आप जब वहाँ पे काम करने जाओगे ना तो आप देखिएगा दूसरी को तरह आप एकदम भोदू जैसा हो जाओगे वहाँ पे। ज़्यादातर जो होता है, हम लोग कोई भी अगर गवर्नमेंट ऑफ़िस में जाते हैं तो वहाँ पे जो एम्प्लॉय रहते हैं, सोए हुए रहेंगे कभी, जल्दी काम पे नहीं आएँगे, टाइम पे नहीं आएँगे, एफिशिएंसी नहीं होता है उनके अंदर, ठीक है? तो वो एक आ जाता है। एक्चुअली वहाँ का एनवायरनमेंट ही ऐसा रहता है कि उन लोग ऐसे में दब जाते हैं और वहाँ पे इंक्रीमेंट उतना ज़्यादा जल्दी नहीं होता। लेकिन प्राइवेट में क्या है, अगर आप आज सही से काम नहीं करोगे, कल आपको निकाल दिया जाएगा। तो वहाँ पे वहाँ पे आपको एकदम एफिशिएंट होना ही होगा। तो जितना ज़्यादा एफिशिएंसी दिखाओगे ना, उतना ज़्यादा आपका वहाँ पे पैसा है, उतना ज़्यादा आपका इंक्रीमेंट है, ये बात है। वहाँ पे जितना ज़्यादा काम आप दिखा पाओगे, उतना ज़्यादा सैलरी आपको मिलेगा। लेकिन गवर्नमेंट में फिक्स हो जाता है एक जगह जाकर। हाँ, जॉब सिक्योरिटी आपका है वहाँ पे, ठीक है, लेकिन वही बात है, अब जो बंदा एफिशिएंट है, मेहनत कर सकता है, नहीं इधर उधर भाग सकता है, उनके लिए प्राइवेट जॉब ठीक है। लेकिन बात वही आती है जॉब सिक्योरिटी की। लेकिन फिर भी बहुत सारी कंपनी है जो आपको जॉब सिक्योरिटी देती है, जैसे हो गई L & T, अगर आप सही काम करते हो तो जॉब सिक्योरिटी मिलेगा। अगर जैसे हो गया टाटा, अगर आप सही से काम करते हो तो जॉब सिक्योरिटी आपको मिलेगा। लेकिन गवर्नमेंट क्या है कि आप नहीं भी करो तो वहाँ पे पड़े रहोगे, सैलरी आता रहेगा, लेकिन आप सोचोगे कि इतना मिल जाए तो वो नहीं होता है वहाँ से।
तब भी जो स्टार्टिंग सैलरी होती है वो कितनी होती है और प्राइवेट जॉब में कितनी तक जा सकती है?
देखिए, सिविल इंजीनियरिंग में अगर आप डिप्लोमा किए हुए हो तो अभी का जो मार्केट है मिनिमम मुझे लगता है जो टेन थाउज़ेंड देते हैं वो, और अगर आप बीटेक किए हुए हो तो आपका ट्वेंटी से स्टार्ट हो जाता है कहीं भी आप देखोगे तो। ये एक मिनिमम है, बहुत कंपनी ज्यादा भी देती है, ऐसा नहीं है। और मैक्सिमम का तो कोई लिमिट नहीं है सिविल इंजीनियरिंग में, ऐसा मुझे मानना है। इन प्राइवेट जॉब में बात कर रहा हूँ, गवर्नमेंट की नहीं। तो मैक्सिमम में तो मैं तो देखा हूँ, जैसे मेरे साइड पे ही है जो किसी का सात लाख भी है, किसी का आठ लाख भी है। तो हाईएस्ट बार तो मैं बोलूँगा नहीं यहाँ पे, हाँ मिनिमम ट्वेंटी तो मिल जाता है बीटेक वालों को, और डिप्लोमा वाले की बात करें तो टेन थाउज़ेंड तक मिल जाता है।
तो जो लड़के बीच में है उनको प्राइवेट जॉब की तरफ़ जाना चाहिए अगर वो मेहनती है तो।
जी बिल्कुल, अगर आप चाहते हो कि हाँ मेहनत करके कुछ कमाना है, कहीं मतलब नाम भी कमाना है, वहाँ पे नाम भी है आपका, लेकिन आप गवर्नमेंट जॉब में देखोगे कि हाँ गाँव में अगर आप देखोगे तो वो शादी तक के लिए ठीक है, बंदा गवर्नमेंट जॉब करता है, शादी में बहुत ऐसा नाम होता है, लेकिन हम ही लोग एक्चुअली जो क्या सच है क्या नहीं वो हम लोग जानते हैं, आप जानते होंगे।
जी सर। तो
बस हम लोग में होता है ना कि गवर्नमेंट जॉब का क्रेज बहुत है, लेकिन क्या फायदा अगर आप इंजीनियर बन के अपने देश को मतलब सर्व ही ना कर पाओ, एक इंजीनियर का जो क्वालिटी है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सर्व ही ना कर पाओ, तो क्या फायदा गवर्नमेंट जॉब में जाकर। तो प्राइवेट में जाकर ही सर्व करो, नेशन को बिल्ड करो, वो ज्यादा बेटर रहेगा।
प्राइवेट जॉब के और क्या बेनिफिट्स हैं सैलरी के इंक्रीमेंट के अलावा?
आपको पूरा फ्रीडम मिलता है वहां पे काम करवाने के लिए, फुल पावर मिलता है। लेकिन गवर्नमेंट में मैं देखता हूँ बहुत हद तक प्राइवेट के मुकाबले वो चीज कम है, क्योंकि मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, बात होती रहती है, पता चलता है। प्राइवेट में फुल आपको फ्रीडम रहता है कि आपको कैसे काम करवाना है, आप वहाँ पे इंप्लीमेंट कर सकते हो, एक्सपेरिमेंट कर सकते हो कि काम को कैसे जल्दी करवाना है, कैसे नहीं करवाना है, पूरा फ्रीडम आपके पास रहता है। तो ये चीज मुझे बहुत अच्छा लगता है प्राइवेट जॉब पे काम करवा के।
आपको इसके पहले आपने कहीं किसी चैनल पे इंटरव्यू दिया है? जैसे आप हमारे चैनल पे दिए,
नहीं, ये मेरा पहला इंटरव्यू है आपके चैनल पे।
तो कैसा एक्सपीरियंस हो रहा है सर?
मुझे बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि ये एक्सपीरियंस बार बार नहीं मिलता और मुझे पहली बार मिल रहा है। तो अगर आपने भी कहीं पे इंटरव्यू दिया होगा तो आपने जो फील किया होगा मैं उससे भी ज्यादा अच्छा फील कर रहा हूँ आज यहाँ।
नहीं सर, अभी तक तो मैंने कहीं इंटरव्यू दिया नहीं है। लगभग मैं 20-25 से ज्यादा लोगों के गवर्नमेंट और प्राइवेट के इंटरव्यूज में ले चुका हूँ। बहुत से इंटरव्यूज हैं जो रिकॉर्डेड तो हुई लेकिन अपलोडेड नहीं हुई किन्हीं रीजन की वजह से। अब बहुत से आ, मैंने इंटरव्यूज अपलोड किए हैं। कुछ न्यू स्टूडेंट जो थर्ड ईयर डिप्लोमा में हो या लास्ट ईयर बीटेक में हो, उनके लिए स्पेशल टिप्स की ऑटोकैड कहाँ से सीखे, उसके लिए कुछ बता दीजिए सर।
देखिए, जिनके पास पैसा है वो तो बड़ी-बड़ी जगह जाके आराम से सीख सकते हैं, लेकिन मैं उनसे उनके लिए बात करना चाहूंगा जिनके पास सुविधा नहीं है, पैसे की प्रॉब्लम है। तो यूट्यूब बेस्ट माध्यम है। यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है ना कि आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, ए टू जेड चीज यहाँ से आपको सीखने को मिलता है। बस आपको लगन चाहिए। हम लोग क्या सोचते हैं ना कि फ्री का चीज ना, अगर आप देख लो किसी को आप ट्यूशन पढ़ाओ रोज फ्री में पढ़ाओ, आज वो बंदा आएगा, कल वो बंदा आएगा, देखिएगा तीसरा दिन वो जाएगा ही नहीं, क्योंकि उसका तो पैसा नहीं लग रहा है ना। जब तक वो वैल्यू नहीं देगा तो वैल्यू नहीं समझेगा उस चीजों को। और वही देखिए, हम लोग कहीं पे जाते हैं ट्यूशन पढ़ने के लिए तो पैसा देके जब पढ़ने जाते हैं ना, उस चीज का वैल्यू हम लोग समझते हैं, तब हम लोग डेली जाएंगे वहां पे। फ्री का रहने से नहीं जाते हैं। लेकिन गलत है, यूट्यूब पे फ्री में अगर आपको मिल रहा है तो वहां से सीखो। अगर किसी इंस्टीट्यूट में जाके सीखोगे ना, उससे ज्यादा अच्छा सिखाते हैं यूट्यूब पे। मैंने देखा है बहुत सारे चैनल है ऐसे जो आपको फ्री में सिखाते हैं, बहुत अच्छा सिखाते हैं, प्रोफेशनली सिखाते हैं।
तो सर हमारे तो लगभग सारे क्वेश्चन समाप्त हो गए कुछ स्पेशल टिप्स आप स्टूडेंट को देना चाहेंगे अपनी तरफ़ से? क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, अभी हम न्यू कमर्स है आपके लिए, आपके सामने एकदम न्यू।
मैं तो बच्चों को यही बोलूँगा कि आप लोग डिग्री कर रहे हो, डिप्लोमा कर रहे हो, कीजिए, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, जो आप लोग वहाँ पे पढ़ रहे हो ना, वो आपके फ्यूचर में जब आप काम करोगे तो वो सेवेंटी परसेंट काम नहीं आने वाला है, थर्टी परसेंट थोड़ा रटाया रटाया ज्ञान जो है वो काम आने वाला होगा। तो सिविल इंजीनियरिंग फुल्ली एक प्रैक्टिकल फ़ील्ड है जहाँ पे आपको जाकर प्रैक्टिकली सोचना पड़ता है। किताब को साइड में रख दो पूरा, वहाँ पे पूरी फुल्ली प्रैक्टिकल सोचना पड़ेगा। तो कोशिश कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेनिंग करने का इन बिटवीन। जब भी आप पढ़ रहे हो ना, वही एक मौका है आपको जाके साइट पे जाके ही वो नॉलेज आप गैदर कर पाओगे, घर में रह के या किताब खोल के आप नहीं कर पाओगे। और यूट्यूब पे भी बहुत सारे यूट्यूब चैनल है आजकल जो आपको घर बैठे बैठे प्रैक्टिकली साइट पे क्या काम हो रहा है ना, उसको लेके आपको सिखाते हैं, समझाते हैं और बहुत अच्छी तरीके से समझाते हैं। आपका 80 परसेंट सेवेंटी परसेंट पूरा कॉन्सेप्ट वहीं पे क्लियर हो जाएगा। तो जब फोन पे आप डेटा यूज कर, रिचार्ज करवा रहे हो, डेटा खर्च कर रहे हो, तो कुछ अच्छी चीजों में खर्च करो, ना कि कैरी मिनाटी हो गया, व्हाट्सएप हो गया, we go video हो गया। We go तो फिलहाल बैन हो गया है अभी। तो इन सब चीजों में खर्च करने से अच्छा कुछ सीखिए यूट्यूब पे जाके, काम आएगा। मस्ती करने के लिए लाइफ पड़ा हुआ है, सीख लीजिए, कहीं पे पहुँच जाइए। देखिए ऐसा काम कीजिए ना कि आपके पिताजी आपके नाम से जाने जाए, ऐसा नहीं कि आपके नाम से कोई बोले कि वो देखो उनका बेटा जा रहा है, ऐसा नहीं। कोई आपके पिताजी को बोले वो देखिए मुकेश का बेटा, मुकेश के पिताजी जा रहे हैं, तो उस बाप को कितना गर्व होगा बताओ कि अपने बेटे के नाम पे वो जाना जा रहा है। तो ऐसा कुछ कीजिए ना, एक लाइफ तो है यार, ऐसा कुछ करके दिखाओ कि पूरी दुनिया आपको जाने।